देखिए, इसमें क्या करना है, यह seat को जदि है आपको, share करना है, तो इसको हम लोग राइट क्लिक करते हैं, यहां सीट वाले पर, seat 1 पर राइट क्लिक करिए, और यहां पर लिखा है, move or copy, इस पर क्लिक करेंगे, तो एक डायलोग वॉक्स ओपन हो करके आएगा यहीं पर, यहां पे क्या करना है उपर वाला जो डॉपडाउन लिष्ट है यहां पर क्लिक करना है न्यू बूक पर ठीक यह न्यू बूक पर क्लिक कर दिया फिर उसके पासे लिखना है यहां पर चेक कर देना है create a copy और यहां से OK कर दीजिए जैसे आप OK करेंगे तो नया एक आपका seat open हो जाएगा देखिए एक आपका नया seat open हो गया यहां तो कोई seat अलग open नहीं वाए और इसको क्या करना है आपको सेव कर लेना है जैसे आप सेव करेंगे कहीं पर भी सेव करिए जैसे güzel a new कॉपकर्राइब करते हैं और इसको हम कर देते हैं है और इसको minimize करिए इसको minimize करिए AMन यह निचे करके आगिया इसको open करिए तो देखिए वहीं आपका एक new sheet आया, इस तरह से आपको इसको stand कर सकते हैं